यह जो आप देख्में होने फैनसिंग लगा रखे है आप पाकिस्तान है, फैसलिछ बेरे हुआ है जो मैं कड़ा हूं हुती है प्ल priv के सक्षािन थे चोटा सबस्टेशन है और यह टो स Alors्र लाहूर के लिए और छोटा सब्सक्राइब whether आप दियान से देखो गोगे नुट राइट गाइस वल्कम एक मैंशाना न्यू व्लोग आपको प्रिवियस अला व्लॉग अच्छा लग होगा गाइस अबने प्रिवियस अला व्लॉग नहीं देखे है तो पहले वो जाकर देखो पूरा हमने समझाय की बसंत जो अब बसंत है अच्छाल में कैसी होती है और इतनी माइंड ब्लॉइंग बसंत हमारी गई है इस बार की मलब चंडीगर में तो कोई इतना ज्यादा क्रेश है नहीं है बाकी बाकी सिटीज में बीदिज ज्यादा क्रेश पर दिख लोग नहीं देखा तो पहले वह बहुत जा है लास्ट विलेज जो इंडिया का था वो जब पार्टीशन के टाइम पर तो वहां पर भी जाने का प्लान है अब देखते हैं क्या क्या चीज़े कवर कर सकते हैं सारा गड़ी का यहां पर गुत दवारा है आपने केसरी मूवी देखी होगी अक्षे कुमार की तो वह सारे जितने माटियस थे उन पर ही बनाया हुआ है वो गुत वारा शुरू करते हैं फिर आज का ब्लॉग और बाकी बाते हैं सफर में वाल सेट तो लीव नौ अभी हम पहले जाएंगे सारा गड़ी का बार्डर जाएंगे पहले हम जाएंगे बार्डर उसके बार रेलवे स्टे लाजा उड़ा उड़ा करे पतंगे उड़ा अजाएंगे गड़ा और अचनि सहाब ने इस बंदे ने शुटती लिए इनु पाकिस्ताने ही लागा है मेरा विजा लगगा है पाकिस्तां तो जैसे बाट्रणी बाई जाता है निचे जाना है झाना इनु आणा इनु आणा विचों नो लगए है कि 10-15 साल पहला है जाकर आज हो गया है वो थे ही गए पाकिस्तान दी फिर वापता है दो मैं इसे स्मग्लिंग ना केस पर आया है तो मैं गॉच के रहेंगे से गाइस बच का वेदर है वो इतना कियर वेदर है अगर कल ऐसा वेदर हमको मिलता तो मदा आ है वनको ऑगने कैया को अटेक्ड़ के अगस्धोन देगे अकशंग में हाध करो है क् longest वर्पगति उपर को उसने अदेख मैं हसलिगद और को जिरुआ इसलिए होल निकला आजा जए बचया अटलो किया फिपे, है अनने लंबंब नभे न, आष्टलों बचलों बचले वि आज तरह शुकर है कि मौसम खुले हुआ है कैट वाला मौसम हुआ है पूरा अच्छ से कितना टाइम लगया है यह से गॉर्डर तक 15 मिंट का रास्ता है जान साइट के घर से गॉर्डर तक पाकिस्तानिया से लहोर है एट किलोमेटर्स यह जो आप देखरोंने फैंसिंग लगा रखीए अब इन्होंने इसलिह लगा रखी पाकिस्तन इंडिया के तब देखना इसलिह लें उनोंने फैंसिंग लगा रखी है ब्रिज पे जाओ च्टक पर रहे हैं और रहा है जाओ रहे हैं जाओ तो किलो मेटर पहुँगें से इस पर बादि आज हो रखी है सब्सक्राइबिया चुरू हो जुग विद्धे और कोविट की वज़े से बादि लगा दी है यहां पर चाहों परदी और यह है पुराना एशियंट सा अपना एशियंट भोल सकते जब पाटीशन से पहले यहां पर रेलवे स्टेशन होता था और उसी का इमनलों में प्रिजर्व करके रखा हुआ है कि आज के अलकी जनरेशन उसको देख पाई कि उस टाइम पर कैसा रेलवे स्टेशन होता है तो वैसे से मौनुमेंट है यह पाकिस्तानी आर्मी जब 1971 में लड़ा हुई थी तब इननने डिस्ट्रॉय कर दिया था और इसे को इननने ने पूरा ही वो बना रखा है पूरा बताने के लिए और यहां पर शूज अलाउट नहीं है यहां पर शूज आपको बाहर उतारने पड़ते है इसलिए समाधी है सुकदेव, राजकुरू और भगत सिंग जीगी तो तब ही शूज यहां पर लाउड नहीं है और यह है फूरा प्रॉप्टर रोट नहीं है अब चलते आगे और आपको दिखाते है आगे वाला और यहां से क्या आता है कि यहां से पूरे एक एक प्रेंग छोटी सी खड़ा दी है पहले वह भी ओपन होता था और इतना ज्यादा है ऐसला एशियंट सा लगता था ना कि पुराने स्टाइल का बना हुआ है और एक चोल मैंने उन्हें वैसा ही प्रिजर्व करके रखा हुआ हुआ यह स्टैचू है और यह इनके बारे में ने लिखा भी हुआ है आप इसको पड़ भी सकते हो यह राजगुरूजी का लिखा हुआ है यह बागत संह जी का लिखा हुआ है और सुदेव जी के लिकाओ और यह रंपर स्टाइबजी अभासंगीद बताएगा कि क्या प्रॉपर स्टोरी है यहां की जो कि कि इनका कि एक्चली जब उनको फांसी दी गई थी ना तो इन तिनों की बॉड़ी जो थी यही नदी के नजदी के जला दी तो इसी लिए तो गाइस आपको पते ही होगा कि जब उन तिनों की फांसी होनी थी राजगुरू सुक्देव जी बगत सिंग जी तो एक दिन पहले ही हो चु आपको लास्ट राइटस उनके गप्लीट के थे तो पूरा एरिया है तब ही समाधी बन चुकी है और यहां पर एक शहीद जोती भी जल रही है और यहां इनके बनाया रहा है तो यह वले एरिया के तो यह स्टोरी है और वो है पुराना स्टेशन है है जो पजाबी में लिखा हुए लिखा हुए है कि अब dalam करें दिलमें है देख कितना बाज्ब है कर दिलमें देमी देख और देख अभूनमारे है अब मैं उद्हक्रा दो में आनुकिंग संसिकार करका करने लाज्वर देमी है ङंक जदाब्स परपतोे हैं इंकली है अवे हिंदी में लिखा हुए है तो अवा जुन नहीं है कि अवन नहीं फेसि एपके लिगता है उनकर पहले कि बहुत दो उस कुछ पता नहीं था और यहाँ पे क्यों भी उन्होंने प्रेमिन प्रफॉर्म निकी बस लास डार्ट पूरे प्रफॉर्म करके उन्हों ने बस कर दिया तो यहाँ पे यह इस लिखा हुआ है यह गर आप देखोगे य। जेल अडिए प्रोंड़ सबसक्राइब इस तो यह वह बला सपॉर्ट घाल ए चाहिए पहलु जाया सके अटो सार्ट पर वह सब्सक्राइब की प्रेफेट टारी अगर कि नहीं की लिए रिफी रिवात से नहीं के श्वाट यह ती यह ती तो मैं तो जन इस वहुत है जन tricked किया है आपने की फुरेक्षी सहरा है तो यह थै ते उनके लिए के लिए अपिज पाई निशान है आप पूरे गोलियों की निशान वह एकाद है तो छहें हो भी बेबड्यशन के बाद निय Swet के बाद था again इसके 71 के लड़ाई में ही हुआ हुआ है जितना भी है ना क्योंकि तब ही टैमेज हुए थी इस वाली बिल्डिंग में पूरे वैसे निशान है और जितने भी बंबुम उनों ने गे रहे थे तो जितने भी डैमेज हुआ था वो अभी तक वैसे के वैसे हैं फ्लेयर्स भी व गिरा होगा जब पाकिस्तान से आया होगा और जो शेल के फ्लेयर्स थे और वह अभी वैसे के वैसे ही हैं सेम एक्जाक्ट जब वह बंब शेलिंग होगी तो पूरा बूरा डैमेज करती है नों बना है ऐसा ही यह सेम स्ट्ट्चर इधर भी बना था अजया है अजया है अजया है यह वह अगर आप देखो कि ना जितने भी शेल्स वहां की तरफ साहिए और जब शेल यहां पर बजा होगा अब पूरे पूरे इसके फ्लेयर्स अभी वैसी फ्लेयर्स है आप अगर आप ध्यान से देखोगे ना कैसे फ्लेयर्स है जब वह बॉंब यहां कि अब बजा होगा और एकदम काफी नुक्सान हुआ होगा इस बीडिंग क्योंकि वहां पर यह लिखवा है 73 में इन्होंने फिर से रीकंस्ट्रक्ट किया और यह पहले यह नहीं होता था इन्होंने अभी ट्रेन बॉक्स लग दि दो कि पूरा इस पॉराना सा पाडिशन के टाइम पर स्टेशन बना होगा यहां से आपको इस पूरी लाइन होती थी जो इंडिया से पाकिस्तान की तरफ जाती थी और बीज में से तो नहींने ब्रेक कर दिया 71 के लड़ाई में उन्होंने सब कुछ डेमेज कर दिया था प अब ज़्यादा उन्होंने साजिश की होगी और हुआ भी पर 73 में रिकावर करे लिया और उपर बड़ी साजिश है देखो और उपर जिखो गणा बदू बखी के चत्ते हैं तो इससे पहले और निकल जलते हैं तो इससे पहले निकल जलते हैं और जो डबा बना अब हमको अब पता चला है इसके अंदर एक शो चलता है जितना पुराना पाधिशन के पिच्चर पुच्छ उगी कुछ वैसा सही होगा मुझे पता नहीं है अब ही तीन बजे का वैसे ताइम बच चुके अधाई अभी वही देख रहे हैं कि रूख के शो देख लेते हैं बिकास त पुचते हैं कि यह जब 71 की लड़ाई हुई होगी और पॉंब शेलिंग होगी तो कितना कुछ हमारी आर्मी सहती भी है फिर हम को प्रोटेक्ट भी करती है तो एक शॉल्यूट तो बनता है इंडियन आर्मी को भी तो देखो यहां से एक्जाइक पता चल रहा है जो जो है कि बापीश चलते हैं थोड़ा सा टाइम का भी क्रण्च है इसके बाद जाएंगे हम सारा गड़ी कुद्वारा तो महां पर टाइम लगजेगा पौने तीन बजेगा यहां शो था उसके बाद भी आदा गंटा लगजेगा उपर तो साड़े तीन होगे और निकलना भी ह चंडीगड के लिए उसके लिए चार गंटे का तो रन है यहां से देखो कि न सामने वाला यहां पर शूटिंग हुई थी वह जो अंदर वाला गेट है उसके उस पर है पाकिस्तान और यह है यह वाली चेक पोस्ट है यह दिखानी रहे है पस हम खाली इसके लिए रुखे अब ही प्रेड हो नहीं रही है कोविड की रिस्टेक्शन के वज़ा से और इधर वाला इंडिया वाला है और उस सेड़ पर है पाकिस्तान का यहां से दिख नहीं रहा है इंडिया का फ्लैग तो दिख रहा है पर पाकिस्तान का है और यहां पर हमने गाड़ी लिए यह यह वाला रास्ता जाता है फिर उस्पूर के लिए आगे तो ऐसा कुछ है गाइस अंदर का तो बहुत ही अच्छा बना हुआ ना अगर खुला होता ना तो हम ज़रूर दिखाते आपको बहुत ही प्यारा बना हुआ अंदर से बार्डर मलब जो अटारी वाला है वो तो थोड़ा को कनेक्ट करती थी और इंडिया को कनेक्ट करती इंडिया और पाकिस्तान को कनेक्ट करती थी वह यह ली लाइन है अभी जाती थी टुवर्च लाहूर पर इन्हों ने यहां पर पार्टीशन के बाद यह यहां तक ही रखा तो यह लास्ट फेल्वे स्टेशन है हुसाइन ह जोदान भाला और इसके बाद धाहरा पाकिस्तान स्कार्ट है वह वरा बेज और उसके उस सेट । पूरी फैंसिंग के quantity रहते हैं जोगा इन्डिया चुप finer तरफ। अब से श distribऻ करिण सत्थी उसके तोड़ा सवयझ चले बलाव सब्सक्राइड से तुटतव है हमने एक चोटा हॉल दिया है लापीनो पीजा के लिए गूप भी लग चुकी है सारा गड़ी यहां से 3-4 किलोमेटर के दूरी पर है उसके बाद जाएंगे दूरो दूरा पहले कुछ खा लेते हैं कि अज़ियों अज़ा है अब ज़िस्ट घर पांचे है वहीं पुछा भी हमने करतिया कैंसल थोड़ा ऑद पाद शॉर्टेज रहे थोड़ा इस निखाने घटने लगेज समान पर हैं जब जा चलते हैं तो आपको मिलता हूं गाडी में इस टाइम को से बाइ-बाइ इनको भी बाइ-बाइ करने का टाइम आ गया बिकॉस आप निकलने लगे हैं सिता डिरेक्ट चंडीगर के यहां से लग जाएंगे चार के गंटे लग जाएंगे वैसे तो पहले हमारा यह प्लान था चार वह निकले आपको मिलता हूं मैं रास्ते में आपको मिलता हूं मैं रास्ते में तो विजस घर पहुंचे हैं तीन साधे तीन घंटी की जो ड्राइव थी ना लुद्याना सिटी में हमको थोड़ा सा जाम मिला वजना तो पूरा एकनम मखन की तरह हाइवे था आपको कल वाला और राज वाला व्लॉग अच्छा लगा होगा आज तो हमने बहुत शॉट एंपल सा व्लॉग रखा है विकॉस बार्डर मन था तो उसका उर्टनेट वो रिल्वी स्टेशन था एं सारा गड़ी हम जानी पाए विकॉस टाइम का बहुत जादा क्रेंश था पर आपर आठ सारी आठ वे तक संटीगर पहुंशना था तो उसके वज़ा से हमने सारा गड़ी कर दिया था कैंसल पर कोई बात नी आने वाले लॉग्स में हम फिर से वह वह लग डिसे रखेंगे जिसमें पूरा फिरोज पूरा मच्छे से कवर करेंगे बिकॉस बहुत सा थोड़ा सा क्रंच था टाइम का तो इस वज़ा से नहीं आपको कल वला बसंत वला व्लॉग भी अच्छा लगा होगा नहीं देखा तो मैं इसका लिंक छोड़ दूगा वह जाकर देखना कि विरोजपूर की जो बसंत है एवन बसंत है मज़ा आ गया पूरा बसंत देगा मला अनेक्सपेक्टेड बसंत थी वह और मुझे भी नहीं पता जो रात का सीन था ना ओहों क्या रात का सीन मज़ा आ गया पूरे हॉट बलून्स पूरे ऐसा लग रहा है जाए सिनिक आपको बहुत जल्द एक न्यू ट्रिप न्यू व्लॉक्स के साथ बिकॉस आने वाले व्लॉक्स हमारे बहुत ही अच्छे होने वाले एक सीरी स्टार्ट करने वालों मैं वह कहां पर होती है उसकी डेसनेशन की अभी प्रिपरेशन चल रही है अब देखते हैं पर बहुत अच्छा कंडेट फूल सा कंडेट आने वाला है सब स्टेट जूट गाइज जिलते आपको बहुत जल्द न्यू ट्रिप न्यू जॉक्स विकार चुले